जैहिन दोस्तों तो स्वागत करते हैं आपकी अपनी यूटूब चैनल टार्गेट इंट्रेंस एक्जाम पर तो चलिए आज का टॉपी रखते हैं जो कि बीर इंट्रेंस एक्जाम के सेकेंड पेपर में आता कलावर के 50 कोश्चन और उसमें से हम कुछ कोश्चनों को कोश्चन लेते हैं कि किस तारिक को हस्त इछानवरी समय चाहस संभा के 25 boa कि नरदे ते रूह gef Chicago to 24 uda कैसा किसे अच्छा कुछ चीजें और बता दिया जाएक पिशब़िस नौवंबर 26 नॉम्बर 1949 को हमारा सम्मिधान पारित हुआ था ठीक है और उस समय उस समय 15 अनुच्छेदों को लागू भी कर दिया गया था उस समय 15 अनुच्छेद लागू हो गए थे लेकिन 26 जन्वरी 1950 को हमारा सम्मिधान पूर्टेह लागू हो गया 26 जनूरी उनिस सपचास कवा संविधान पूर्टया लागू हो गया कुछ बाते और याद रखें जैसे कि संविधान सभा में जब मूल संविधान बना था तो उस समय थे 22 भाग अनुछेद हमारे 395 यानि 395 अनुछेद और 8 अंसूचियां थी आज के संविधान में 25 भाग ह हो गया है अनुछेद की बात करें तो 395 की जगहां 465 हो गया है लगभग लगभग 465 लेकिन अगर पूछा जाता है यह आप्शन के रूप में और आप पहले यह बता देते हैं और अनसूचियों की रूप में यह 8 की जगहां हो गई है बारान सूचियां जब आप देखते हैं कि 395 से 465 है तो कहीं ने कहीं वह इस तरीके से हैं कि 395 के पार्ट एक में ही का खा गा गा तो इस तरीके से आती हैं तो इस तरीके से पहुंच जाता है 465 अनुच्छेद जब ऐसा option आएगा कि भारतिय संविधान में और बरतमान में कितने अनुच्छेद हैं अगर 395 दे देता है तब तो आप 395 में लगाएंगे लेकिन अगर 305 में नहीं देता है तो 450 क्या सपास देता है तो आप उसे टिक करेंगे ठीक है ऐसे इन तीनों में से कोई एक ही option में रहेगा ठीक अन्सूचियों की बात हमने किया था कि पहले 8 थी अभी 12 हो गई है तो नौवी अन्सूची दस्वी ग्यारा और बारा कव कवाइड होई नौवी अन्सूची तो 1901 में आ गई थी दस्वी अन्सूची जिसको दल वदल काम नौण कहता है यह 1985 में आई थी ग्यरहमी अन्सूची यह ग्राम पंचायतों से संबंदी था व बरहमी अन्सूची नगर्ट से तो ग्यरहमी अन्सूची ndakra और बरहुई भी 1993 में आई थे ठीक है नेक्स्ट कोशन देखते हैं कि सा जहां के सत्तारून होने से पहले कोशन नमर 52 है सा जहां के सत्तारून होने से पहले तो जहांगीर के बाद वास्तविक सासक कौन था तो साजहां के सत्तारून होने से पहले और जहांगीर के बाद वास्तिविक साजादा सहरयार थे और इन ही को मार करके, साजादा सहरयार के किसने मारा? साजहां ने मारा और तब वो गद्दी पर बैठ गया, ठीक है? गद्दी पर बैठ गया सा जहां के बश्मान का नाम है और सा जहां की पट्नी नाम धान इसके बाद जहांगीर की बात कर लेते हैं जहांगीर, जहांगीर के बच्पन का नाम था सलीम, ठीक है ना, सलीम, इनकी पतनी का नाम था नूर जहां, जिनको महरुन निशा भी कहा जाता था, और जहांगीर के सासनकाल को चित्रकला का सौनकाल कहते हैं, और जहांगीर के सासनकाल में दो पीजित्रकार में थ्टे एक का नाम था मंसूर मंसूर मिठाइ वाला उस हिसाब रख को याद रख सकते हैं एक का नाम मंसूर हो गया अबुलहसन जीक है ना मंसूर मैं दूसरे कर नाम था अबुलहसन और इसी काल में बिटिस राजदूत आया था स्थामस रो कब आया था 1615 में किसके सासंकाल में जहांगीर की सासंकाल में ठीक है तो कुछ पॉइंट मैंने आपको बता दिया है जैसे कि सा जहां कई बच्पन का नाम खुर्रम था सा जहां जो है जो काल था उसको इस्थापत कला करते हैं क्यों की उसके बहुत कुछ बनवागे था ऐसके पने के नाम इसके पास दो चितों करते मनशूर और अबॉलहसand ठीक है ना और इसी काल में टामस रोग आया था सन सोला सो पंदराइस भी में ठीक है कोशन आवे 53 देखते हैं इन में से कौन साब इसे समवर्ती सूची के अंतरगत आता है बहात में इस्तित तिर्थासल डाग घर बचत बैंक के कैदियों का एक राजे से दूसरे राजमे के प्रेकाथ रेकाणानों ऊप्रफीव में इस विक्ते हैं यहीं पर समवर्ती सूची पर Birthday सरखाट से बनाती है पर forming ऑपने हिसाब के का होता केंद और राजे दोनों का लेकिन अगर कभी भी विवाद की इस्थिति आ जाती है एक ही पॉइंट पर अगर विवाद की इस्थिति आ जाती है तो ऐसे में केंद सरकार की जो पॉइंट होता है उसको सर्वू पर रखा जाता है तो वह होती है समवर्ति सूची पहले क क्या था कुछ ऐसे भी से रखे गये जिसे संघ्य सूची मैं पहले सुची में इसां विशोची देखें स्भॉर्थी मैं 47 बीसे थे जो अब बन करके बाण होगए हैं लेकिन राज्य सुची में बिसेयों को घटा दिया गया है कि राज जब कभी कभी अपने आप मनमानी करते हैं तो हटाओ फिर इनको उसके हो गए है पहले चांचर थे और अभी 61 हो गए ठीक नेक्स्ट कोशन पर चालते हैं पनामा नहर किन दो सागरों महासागरों को जोड़ती है ठीक है दे दूसरा कर cuva सागर ठीक ना तो दोननों सहीजा कर्भि rejects अगर फ्रसंत महासागर कैरी अधिक धिक अधिकति नहीं होता है तो hy लगाएंगे उसका कारण भी मैं बता दे रहा हूँ क्योंकि जब आप यह अपका यहां से आप ये हो गया नौःत्त आमेरिका और यह होगा साथओ अमलिका नो सरु तो अभी क्या है इस option में आप लगाओगे कि आट्लांटिक महासागर और प्रसांत महासागर ठीक है अगर यह दोनों option में नहीं होते हैं तब आप लगाओगे सागर और प्रसांत महासागर ठीक कि चलिए नेक्स्ट को सलते हैं विधायकों के संख्या की दिश्टी से भायत की सबसें छोटी विधान सभा का ऐं सबसे चोटी विधान सभा काउंची है विधायकों की संख्या से विधान सभा में सदिल्ली में कितने हैं तो दिल्ली में आपके हैं सब्तर विधायक ठिक पुदुचेरी में हैं तीस विधायक गोवा में हैं चालेस और सिक्किम में 32 तो से साब से ऑप्षन भी सही हो जाएगा और पुद्यु चेरी में विधान सभाव कि सबसे चोटी विधान सभाव ठीक है और दोगिक संकथन के मुताविक कंपनिया प्रत्यच विदेशी निवेस में जूड़ी होती है क्योंकि इसका तो सीधा सा ज कोशिश करता है तो इसमें ऑप्षन सी हो जागा कि कुछ संपती अस्थानी नियंतर से जए अधिक मोल्की होती है ठीक है ग्रीक दर्सन का सूतरवागी क्या है ग्रीक दर्सन का सूतरवागी हो गया आश्चा रिकरो ताकि तुम जान सको देखो यह चीजे कुछ पॉइंट है तो ग्रीक दर्सन का सूतर है क्यों आश्चा रिकरो ताकि तुम जान सको ठीक है लेते हैं इलाची पहारियां किस परवत सिंखला में इस था पहला आरॉली परवत सिंखला पीर पंजाल परवत सिंखला पूर्भी घाट और पश्चमी घाट देखो मैं तुमें बताता और यह तो रसाएका यहां दिल्ली मान दो है और अब आप देखोगे कि अरावली परवत सिंखला जो है वह राजास्थान से एसे बनी हुए यह दिल्ली तक जाती है ठीक है पीर पंजाल यह आपका कश्मीर वाले एरिया में आ जाता है पूर्भी घाट यह आपका इस छेत नेलगीर की पहारी ठीक ना अब आप देखो कि यह वाला इरिया जो है इन लिकार पाहरी का एरिया होता है और इसके नीचे जो है वह इलाची की पहारी आपड़ी तो यहां पर इस गाठ के पास तो नेलगीर की पाहरी पर यह पस्च्च्मी गाठ और भी फैला हुआ है कर तो इसको बोलते हैं ज Надоकर ने कुछू büy किया कैं याम के तिन स्टम्भ क्या कैंद पूजी भ्रूमी मजाट स्रम बाजार पूजी और भूमी श्रम और पुजी तो उत्पादण कितिने उसतरों में आंएगा Túmichi नहीं राती सभापती ला सभा कि कौन होगे वह भारत के उपराष्ठी पती के इनको चुना नहीं है राजसभा में यह जो भी भारत का उपराश्च्पती होगा वो स्वता ही राजसभा का पदेन सभापती हो जाता है और यह एक बात और है कि यह वोटिंग नहीं करते हैं लेकिन अगर निर्णाइक स्थिति आ जाए कि सभी के वोट बराबर हो जाए मैच टाई हो जाए जिस किसने मनोविज्ञान को किरियाओं का विज्ञान कहा है फ्रैग ठिशनाद वुडवर्थ और बोरिंग ने तो इसको कहा है मनोविज्ञान को किरियाओं का विज्ञान कहा है वुडवर्थ ने ठीक है शिक्षित्री कुश्चन है महात्मागानी ने सत्यागरा सभा की के लिए पहले भाट में अईसा करने वाले तरहूर्टते ब्रह्म सभाकि अस्थापनी थी और बार में बन गया ब्रह्म समाज ठीके ना इनको राजर्याराम महन राय को और भी कई नामों से जहाना जाता है जिसे आधुनिक भारत का पिता ठीक नव प्रभात का तारह अच्छा राजाराम महन राय के समय गवंदर्यौन कौन था इसको नील की खेती के लिए जाना जाता है और नील की खेती के लिए जाना जाता है और नील की खेती के लिए इसे जाना रहा था कि इसका कारण क्या होता था तिन कठिया इसलिए इस कहते थे कि जैसे किसे के पास दस विखा खेत है तो वो क्या करेगा तीन विखे के खेत में नील की खेती करेगा ऐसा अंग्रेजों का कहना था ऐसा यह दवाओ था अंग्रेज अब उसका जो है तीन लेंगे एक तीहाई लेंगे तीन लेंगे तो लगबर 2.20 या ऐसे कुछ आएगा तो अब इतने जमीन पर आपको खेती करने इस तरीके से क्या होता था कि किशानों के लिए समस्य जमीन उनके बंजर हो जाती थी और खाने के लिए धीरी धीरे लाले अनुतान का संबंध है तो अनुतान का संबंध है तो अनुतान का संबंध है वह है उचारण के उतार चड़ाओ से ठीक ना उचारण के उतार चड़ाओ से शिक्षी से बन है निमलिखित में से कौन सा पार्स्विक बन है पार्स्विक बन जो है उसको लाग लाग को जो है तो एक प्रस्विक होता है एक होता है लुन्ठित व जो है वो क्रांट वैसको रा और तो डा को कहते हैं लुन्ठित अंगर इसमें सामिल नहीं है तो कितने राज सामिल है validity Quran उत्रा खंड ठीक है Na यंपी चत्तिसगड जार्खंड बिहार हिमाचल परदेश ठीक और दिल्ली इसके साथ एक देश जो की है नेपाल ठीक ना इस तरीके से उत्तर परदेश की भागुलिक सीमा को इतने राज्ये स्पस्ट करते हैं कहने को तो आठ राज्य है एक किन्सासित परदेश है टोटल न इस भाकव अपानीे सीटीफत आता है किस सहर को की नाम से जना आता है तो वो सहर का नाम है जमसेथपू सहर ठीक और टाटा आरन एंसटील स्थापना कब होई थी उनीज सो साथ में एक नदी नहीं है तो वहोगी क्रिषणा क्रिषणा भाहती नदी नहीं क्योंकि न्रमदा लोनी और सावर्मठी जो है है वह तरीकर से जो है पश्टमी दिसा में बैखती है होगया और ये आपका तलम जो है नर्मदा नती द्लूनी और से सावर्मति यह नर्मदा जो हृखा भरान्स घातियां बनाते ही वह जाती फिलूनी भी यह जाती है दूनी क्या होता है और राजस्थान के यह जो कच्छ करण होता है वह उसी में विलुप्थ हो जाती है वह आगे बड़ी नहीं पाती है यह विजारी का लूनी के तो लू नहीं हो जा रहे है एक तो महाराष्ट हो जाएगा दूसरा करनाटक हो जाएगा और तीसरा आंध्रपर्देश न तो तीन राज्यों से करती है और जाती है क्रिश्ण नदी इस तरीके से पश्चिम बंगाल में डेल्टा बनाते हुए गिर जाती है ठीक क्लेक्टिव नाउन कौन से है तो यह पहला ऑप्षण है डॉक्टर टीम सिटी और विपल इसमें जो ऑप्षण भी है टीम वही जो है क्लेक्टिव नाउन को ऑफ्षण रहेगा समय ठीक है नेक्स्ट कोशन है 73 महातमा गाधी ने आर्थ विवस्था के वकालत की अस्थानजे केंद्रट yapmışके गलोबल तो महातमा गाधी ने जिसकी ऑफालत की थी किस तो फिक गाउं को उठाओ यह से एक होते हैं जो चलेगी नीचे तक आएगी गाउं तक तक लेकिन गांधी जीने क्या कहा कि गाउं से उठाई कोई भी चीज गाउं से ऊठाई दो फिर पेगां फिर बलॉक फिर जिला राज और फिर केंद्र तक ronya उन्होंने का था कि इसको विकेंदी करो इसको फैलाओ इस तरीके से तब होगा और इसलिए जो है कभी भी जब पंचाइदी राजवेवस था या कुछ भी जैसे ग्रामीर परवेश से कोई भी योजना लांच होती है तो आकसर आप देखोगी तो उसके जो योजनाओं के ला था कि पहले तो अंग्रीजी कपलों का बहिसकार किया जाए जिससे इनकी अर्थ विवस्ता अंग्रीजों के रिल टूटे और इसके लिए जरूदी था कि लोगों को एक किया हम सभी भारतियों को और इसलिए उन्होंने खादी को अपनाया महत्मा गांधी के लिए खादी भारतियों मानों की एक ता इसके आर्थिक सतंता और समानता का ठीक था ठीक इनमें से कौन सा भारत में बैंकिंग छेत्में महत्तपूर्ण सुधारों में से एक नहीं है घटी होई CRR और SLR ब्याजदर का विनिमें नई पीरी बेंग वर्धित SLR तो कौन से बैंकिंग महत् कर आई जाएगी और आप सभी लोग देखें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें और अधिक सरी वीडियो को शेयर करें ठीक है ओके थैंक यू